Welcome to Priyanshi study point. Hello दोस्तों, सामान्य ज्ञान के इस वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम सामान्य ज्ञान के 999 महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज चालू करने जा रहे हैं, जो कि हमारा प्रतिदिन आपको लेक्चर इसका मिलता रहेगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा पहला प्रश्न। हमारा पहला प्रश्न है, भारत के प्रथम उपग्रह का प्रक्षेपण कब किया गया? तो भारत के प्रथम उपग्रह का प्रक्षेपण 1975 में किया गया था। हमारा अगला प्रश्न है, बेटलकन किस खेल से संबंधित है? तो बेटलकन जो है ये हॉकी से संबंधित खेल है बेटलकन। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, किस देश की तटरेखा सबसे लंबी है? ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। ssc सीजीएल में जो है पूछा गया है ये प्रश्न, किस देश की तटरेखा सबसे लंबी है? तो कनाडा की तटरेखा, कनाडा देश की तटरेखा जो है ये सबसे लंबी है। हमारे अगला प्रश्न है, भारत की प्रथम महिला शासक कौन थी? भारत की प्रथम महिला शासक कौन थी? तो भारत की प्रथम महिला शासक रजिया सुल्तान थी। भारत की प्रथम महिला शासक जो है ये रजिया सुल्तान थी। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, पुस्तक great soul Mahatma Gandhi and his struggle with India किसने लिखी है? पुस्तक great soul Mahatma Gandhi and his struggle with India किसने लिखी है? तो जोसेफ लेलीवेल्ड ने ये पुस्तक लिखी है। हमारा अगला प्रश्न है, हल्दी घाटी की लड़ाई में अकबर ने किसको हराया था? हल्दी घाटी की लड़ाई में अकबर ने किसको हराया था? तो राणा प्रताप को अकबर ने हल्दी घाटी की लड़ाई में हराया था। अगर वीडियो पसंद आए तो दोस्तों लाइक करना और अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना। हमारा अगला प्रश्न है, किस मुगल शासक ने अंग्रेजों को भारत में व्यापार करने की अनुमति दी थी? किस मुगल शासक ने अंग्रेजों को भारत में व्यापार करने की अनुमति दी थी? तो जहांगीर ने जो है ये अंग्रेजों को भारत में व्यापार करने की अनुमति दी थी। हमारा अगला प्रश्न है, नवजात शिशु में कितनी हड्डियां होती हैं? नवजात शिशु में, एक नवजात शिशु में कितनी हड्डियां होती हैं? तो 300 हड्डियां होती हैं। एक नवजात शिशु में लगभग 300 हड्डियां होती हैं। हमारा अगला प्रश्न है, आदि रेखांश कहाँ से होकर गुजरती है? आदि रेखांश कहाँ से होकर गुजरती है? तो ग्रेट ब्रिटेन से होकर आदि रेखांश गुजरती है। हमारा अगला प्रश्न है, कोलंबस ने अमेरिका की खोज कब की थी? कोलंबस ने अमेरिका की खोज कब की थी? तो चौदह सौ बानबे ईस्वी में कोलंबस ने अमेरिका की खोज की थी। कोलंबस ने अमेरिका की खोज चौदह सौ बानबे में की थी। हमारा अगला प्रश्न है, भारत में पहला आम चुनाव कब हुआ था? भारत में पहला आम चुनाव कब हुआ था? तो उन्नीस सौ बावन में भारत में पहला आम चुनाव उन्नीस सौ बावन में हुआ था। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। हमारा अगला प्रश्न है, प्रथम पंचवर्षीय योजना की शुरुआत कब हुई? प्रथम पंचवर्षीय योजना की शुरुआत कब हुई? तो उन्नीस सौ इक्यावन में प्रथम पंचवर्षीय योजना की शुरुआत हुई थी। ये प्रश्न यूपीपीसीएस में पूछा जा गया है दोस्तों। यूपीपीसीएस प्रश्न जो है पूछा गया है। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, हमारा अगला प्रश्न है, ये प्रश्न यूपीपीसीएस में पूछा गया है। हमारा अगला प्रश्न है, बॉक्साइट किसकी धातु है? भाग बॉक्साइट किसकी कच्ची धातु है? बॉक्साइट किसकी कच्ची धातु है? तो एल्यूमिनियम की धातु है बॉक्साइट। बॉक्साइट किसकी कच्ची धातु है? तो बॉक्साइट एल्यूमिनियम की कच्ची धातु है। हमारा अगला प्रश्न है, खाद्यान्नों खाद्य पदार्थों को सुरक्षित रखने के लिए कौन सा रसायन प्रयुक्त किया जाता है? खाद्यान्नों यानी खाद्य पदार्थों को सुरक्षित रखने के लिए कौन सा रसायन प्रयुक्त किया जाता है? तो सोडियम बेंजोएट प्रयुक्त किया जाता है। सोडियम बेंजोएट प्रयुक्त किया जाता है। हमारा अगला प्रश्न है, विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? तो प्रतिस्कर्वी एस्कॉर्बिक अम्ल। विटामिन सी का रासायनिक नाम प्रतिस्कर्वी यानी एस्कॉर्बिक अम्ल है। हमारा अगला प्रश्न है, हड्डी खाद के रूप में प्रयुक्त की जाती है, इसमें कौन सा पौध तत्व उपलब्ध होता है? हड्डी जो है ये खाद के रूप में प्रयुक्त की जाती है और इसमें कौन सा पौध तत्व उपलब्ध होता है? तो फास्फोरस जो है ये हड्डी में उपलब्ध होता है। I hope दोस्तों ये प्रश्न आपको अच्छे लगे होंगे और ये वीडियो आपको समझ में आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए। अगर आपने अभी तक Priyanshi study point YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में कुछ अन्य बेहद ही महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।